Allahabad high court से जमानत मिलने के बाद Dr. Kafeel Khan को देर रात Mathura jail से रिहा कर दिया गया। हालाँकि जमानत मिलने के बावजूद Dr. Kafeel के परिवार को उनकी जेल से रिहाई कराने के लिए खासी मशक्कत करनी पड़ी और तकरीबन 12 घंटे Mathura jail के बाहर इंतजार करना पड़ा। Mathura jail प्रशासन ने कागजी कार्रवाई का हवाला देते हुए उनकी रिहाई को घंटों तक टाले रखा और कहा कि जब तक उसे अलीगढ़ जिला प्रशासन से जरूरी कागजात नहीं मिल जाते, तब तक Dr. Kafeel को नहीं रिहा किया जा सकता। आधी रात में रिहाई के बाद Dr. Kafeel ने कहा कि वो न्यायपालिका के शुक्रगुजार हैं जिसने उनके हक में एक शानदार फैसला दिया है। यूपी सरकार ने उन पर आधारहीन मुकदमा करके आठ महीने से जेल में बंद रखा था। Dr. Kafeel ने योगी सरकार और उनकी पुलिस पर तंज किया कि इस साल जनवरी में गिरफ्तारी के बाद मुंबई से मथुरा लाते वक्त STF ने उनका एनकाउंटर नहीं किया, जिसके लिए वो STF के आभारी हैं। रिहाई के बाद Dr. Kafeel ने कहा कि जेल में उन्हें पाँच दिनों तक खाना और पानी के बिना रखा गया। उनके इस उत्पीड़न की वजह सिर्फ इतनी है कि उन्होंने नागरिकता संशोधन कानून और योगी सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ आवाज बुलंद की।
उत्तर प्रदेश सरकार ने एक झूठा, बेसलेस और एक फिक्शियस केस, मतलब बिना बात के एक, एक ड्रामा, ड्रामा करके एक केस बनाया और मुझे आठ महीने तक इस, इस, इस जेल में पांच दिन तक बिना खाना दिए हुए, बिना पानी दिए हुए इस तरह से मुझे प्रताड़ित किया गया। तीसरा, मैं उत्तर प्रदेश के STF को धन्यवाद दूंगा जिन्होंने मुझे मुंबई से मथुरा लाते वक्त इनकाउंटर में मारा नहीं।
Dr. Kafeel ने जेल से भी एक चिट्ठी लिखकर बताया था कि उन्हें किन अमानवीय हालात में जेल के भीतर रहना पड़ रहा है। हाल ही में Dr. Kafeel की रिहाई के लिए यूपी कांग्रेस समेत तमाम दलों और सामाजिक राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने आवाज उठाई थी। यूपी कांग्रेस के अल्पसंख्यक विभाग ने उनके लिए हस्ताक्षर अभियान चलाया था, तो कहीं ब्लड डोनेशन कैंप लगाए गए थे। Dr. Kafeel की रिहाई के लिए यूपी कांग्रेस अल्पसंख्यक विभाग के चेयरमैन शाहनवाज आलम भी अपने समर्थकों के साथ मथुरा पहुंचे थे। यूपी कांग्रेस के अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने इसे न्याय की जीत बताया है। Bureau report, go news.